Hello students, welcome back to Mehta online digital classes. Students, today we today we are going to study of measurement. Students, आज हम पढ़ेंगे measurement के बारे में कि हम किस प्रकार से दूरियों का मापन कर सकते हैं। Long ago the early people could travel only the foot. मतलब पहले के ज़मानों में हम पहले की बात करें तो लोग ट्रेवल यात्रा के दौरान किसका यूज करते थे? Foot only on foot. They carry loads the themselves on the animals only. वो किस पे निर्भर रहते थे? एनिमल्स पे। The invention of the wheel brought about the first revolution in the transports. हम बात करें पहले के ज़माने की बात करें तो फर्स्ट कौन सा साधन था ट्रांसपोर्ट के लिए? व्हील, मतलब जो पहिए होते थे, जो मानव या तो मानव उसको सपोर्ट करता था या फिर एनिमल्स के पीछे उसको कर हम क्या करते थे, यात्रा करते थे, ट्रैवल करते थे। ठीक है। In enable people to make carts fix with wheel, मतलब जो भी पहिए होते थे, व्हील होते थे, उनको फिक्स करते थे। The carts could be pulled in humans या फिर एनिमल्स। ठीक है, ह्यूमंस के द्वारा उन एनिमल्स को, एनिमल्स के वो व्हील्स को फिक्स करते थे और ट्रैवलिंग करते थे, और जो भी हमारे पास कोई भी जो सामान होता था उसको ट्रांसपोर्ट करते थे। Travelling and carrying loads become easier. और क्या होता था, इसी दौरान कोई भी जो सामान होता था उसका हम ट्रांसपोर्ट करवाते थे ईजी वे तरीके से। The second major invention was that on the first steam engine. इसके बाद सेकंड हमारे पास आया इंजन। ठीक है, तो भी एक भी प्रकार, ये भी एक प्रकार का ट्रांसपोर्ट या ट्रेवल करने का साधन था हमारे पास। He was design to a James Watt. इन्होंने किन्होंने बताया था? जेम्स वॉट ने। Now day we use steam engines which are not only very efficient, they are very fast too. हम बोल सकते हैं कि जो इंजन का उपयोग होता था वो मतलब वेरी फास्ट होता था, मतलब अधिकतर इसका उपयोग हम लेते थे। Now the question was how to measure the distance travel by people. अब इस चैप्टर में स्टडी करेंगे कि हम किस प्रकार से जो डिस्टेंस होती है, ठीक है, उसका हम किस प्रकार से मापन करते हैं। We need to know the distance to make market, grocery shop and we are travel by the auto rickshaw and way the according. मतलब किस प्रकार ऑटो के, ऑटो में जाके या फिर रिक्शा में हम किस प्रकार से दूरियों का मापन करते हैं। We need to know the length of the cloth required to and switch. मतलब हम किस प्रकार से दूरियों का मापन करते हैं। अधिकतर लोग पहले क्या करते थे कि जब भी कहीं जाना होता था या ट्रांस सामान को ट्रांसपोर्ट करवाना होता था एक स्थान से दूसरे स्थान पर, कभी भी हम सामान को ट्रांसपोर्ट करवाते थे तो इन जो एनिमल्स होता था उनका उपयोग हम लेते थे। लेकिन उन्नीसवीं शताब्दी के बाद क्या हुआ, विभिन्न प्रकार की जो साधन हैं उनका उपयोग हम करते हैं। What is the measurement, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि what is the measurement, हम दूरियों का मापन क्यों करते हैं, ये क्यों करवाते हैं। Measurement means the comparison of the unknown quantity with some known fix quantity of the same kinds. That means हम बोल सकते हैं कि दूरियों का मापन हम जो अननोन क्वांटिटी और जो फिक्स क्वांटिटी होती है उनको मतलब फिक्स देखने के लिए करवाते हैं कि हम बता सकते हैं कि वहाँ से वहाँ तक इतनी दूरी है, ठीक है, उसकी लंबाई इतनी है। वो मतलब हम एक तो माइंडली सोच के बताएँ किसी भी चीज़ के लिए, ये कि उससे किसी भी यंत्र या फिर किसी से भी हम माप के बताएँ तो वो क्या होता है, मतलब measurement का मतलब होता है उसकी फिक्स क्वांटिटी के बारे में हमें पता होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद करें the non fix quantity is called unit. हम बात करें कि जो अननोन फिक्स क्वांटिटी होती है, ठीक है, उसके बारे में क्या होती है, जो फिक्स क्वांटिटी होती है वो क्या होती है, unit. Every measurement consist of two part. जो भी विभिन्न प्रकार के जो measurement होते हैं दूरियों के माप, जब भी हम दूरियों का मापन करते हैं तो दो पार्ट होते हैं उसके। फर्स्ट होता है न्यूमेरिकल वैल्यू, मतलब जब भी हम दूरियों का मापन करते हैं उसकी एक तो होती है यूनिट, एक होती है न्यूमेरिकल वैल्यू, मतलब दो ही, उन्हीं दोनों से हम क्या कर सकते हैं, दूरियों का मापन करवाते हैं। तो one part is numerical value and other part is the unit of measurement. मतलब दो पार्ट होते हैं। फर्स्ट होता है हमारे पास कोई भी जो वैल्यू होती है, ठीक है, वो, इसके अलावा सेकंड होता है यूनिट, ठीक है। इन्हीं दोनों के द्वारा हम क्या करवा सकते हैं, मतलब measurement करवा सकते हैं। ये दोनों हमारे लिए क्या है, उपयुक्त है। समझ में आ गया। इसके बाद हम बात करें, जैसे हम बात करें फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल की बात करें, exam if is thirty five kilometre and thirty five numerical value and kilo kilometre is the name of the unit of measurement. जैसे हमने एग्जाम्पल लिया है कि थर्टी फाइव किलोमीटर, एक तो थर्टी फाइव है इसमें, ठीक है, इसके बाद एक है थर्टी फाइव किलोमीटर। इन दोनों में क्या है, ये क्या है, न्यूमेरिक वैल्यू, ठीक है। थर्टी फाइव क्या है, न्यूमेरिक वैल्यू, और किलोमीटर क्या है, उसकी यूनिट। और इन्हीं दोनों के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, measurement ऑफ मतलब measurement ऑफ मतलब किसी भी दूरी का मापन कर सकते हैं कि ये किस स्पीड से या किस गति से उस जगह जा रही है। ठीक है, अब जैसे हम एनी एग्जांपल लें, ज़रूरी नहीं यहाँ थर्टी फाइव किलोमीटर ही हो, फाइव मीटर भी आ सकता है। ठीक है, वैल्यू मीटर में भी हो सकती है, किलोमीटर में भी हो सकती है, या फिर फाइव किलोमीटर, इनसे भी हम क्या कर सकते हैं, दूरियों का मापन कर सकते हैं। वैल्यू मीटर और किलोमीटर दोनों में आती है। ठीक है, इसके बाद देखो बात करें हम नीड, इसके बाद है नीड ऑफ स्टैंडर्ड यूनिट, हमें स्टैंडर्ड वैल्यू की आवश्यकता क्यों होती है। ठीक है, नीड ऑफ स्टैंडर्ड यूनिट कि जो यूनिट होती है उनकी आवश्यकता क्यों होती है। तो we know that students, हम जानते हैं कि किसी भी की भी फिक्स क्वांटिटी ऑब्टेन करने के लिए, ठीक है, किसी की फिक्स क्वांटिटी ऑब्टेन करने के लिए हमें स्टैंडर्ड यूनिट के पता होना चाहिए। हम दूरियों का मापन भी उनकी यूनिट और उसकी जो न्यूमेरिक वैल्यू है उससे ही हम क्या करते हैं, डिफाइंड करते हैं। समझ में आ गया। बात करें हम, there are number of way measurement can be done. People use to measure is by foot step and span also sometime with four fingers. Students पहले क्या करते थे, पहले के ज़माने में ये विभिन्न प्रकार की जो यूनिट होती थी वो नहीं थी, तो लोग क्या करते थे, अपनी हाथों की अंगुलियों से या पैरों से या फिर धागे से या मतलब हम बोल सकते हैं, ठीक है, उससे ही क्या करते थे, दूरियों का मापन करते थे। उनके पास ना तो ये घड़ी थी ना कुछ, दूरियों के मापन करने के लिए विभिन्न प्रकार के उपकरण उपलब्ध नहीं थे, तो उनको दूरियों के मापन करने के लिए वो अपने फुट या हाथों की अंगुलियाँ, चारों अंगुलियाँ उनका उपयोग करते थे। But there remain usually space for error. ठीक है, as the hand span differ with size and so case with the foot step. इसी प्रकार किस प्रकार से, जैसे जो ये डायग्राम है इसमें बता रहा है कि इससे हम किस प्रकार से जो भी दूरी है उसका हम किस प्रकार से मापन कर सकते हैं, और सेकंड डायग्राम में बता रहे हैं कि हम किस प्रकार से हमारी चारों अंगुलियों से दूरियों का मापन करते हैं। समझ में आ गया स्टूडेंट्स कि हम किस प्रकार से पहले के ज़माने में अंगुलियों और पैरों से किस प्रकार से दूरियों का मापन करते हैं। स्टूडेंट्स देखो, हम कुछ एक्टिविटी करते हैं और एक्टिविटी से डिफाइन करेंगे कि हमने किस प्रकार से दूरियों का मापन किया है। Measure the length of the table using your strength palm, मतलब अपनी जो हथेली होती है, ठीक है, उससे भी हम किस प्रकार लेंथ, लेंथ होती है उसका measurement कर सकते हैं। ठीक है, जो प्लेम होते हैं उससे भी हम किस प्रकार से अपनी करते हैं।
Ask your elder brother और sister measure the same length by the same method. ठीक है, the length of the the how outstretched palm with the different do you get the same result on the same value? The result will be differ due to different in size of the palm. Students, अगर दो बहन भाइयों की जो प्लाम होती है, हथेली होती है, ठीक है, अगर वो सेम हो तो जो उनकी वैल्यू होती है, ठीक है, वो क्या होती है, सेम आती है। लेकिन अगर दोनों की वैल्यू डिफरेंट होने के कारण उनकी जो रिजल्ट आएगा वो भी क्या आएगा, डिफर आएगा, मतलब डिफरेंट आएगा। इसी प्रकार हम एक्टिविटी सेकंड की बात करते हैं। Measure the length of your room from one end to using foot steps. मतलब हम अपने रूम से अपने पैरों की स्टेप देखते हैं कि वहाँ से जो मेन गेट है वहाँ तक हम अपने पैरों की कितनी स्टेप, इस प्रकार से भी हम क्या करते हैं, दूरियों का मापन करते थे। Ask your elder brother और sister to measure the same length by the same method. Their foot step have different measure, do you get the same result और सेम वैल्यू। अगर दोनों की स्टेप सेम आई, ठीक है, तो उनका रिजल्ट भी क्या आएगा, सेम आएगा। अगर दोनों की स्टेप क्या है, डिफरेंट है, ठीक है, तो हम measurement के दौरान, दूरी के मापन के दौरान क्या होगा, उनका रिजल्ट भी क्या आएगा, डिफरेंट आएगा। The result will different due to difference in size of the foot of step, क्योंकि उन दोनों के पैरों की साइज क्या है, डिफरेंट है, ठीक है। Above activity provided the hand span can not measure actual length of the table. मतलब इससे, इन एक्टिविटी से हम डिफाइन कर सकते हैं कि दोनों की जो ब्रदर एंड जो सिस्टर्स हैं उनकी लेंथ में क्या डिफरेंस है। For uniformity and convenience of common scale or unit is required for measurement to physical quantity, so we need standard unit of measurement which are used by the everyone. ठीक है, अब स्टूडेंट्स हम अगले वीडियो में देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे measurement हैं, ठीक है, दूरियों के मापने के लिए ऐसे कौन से यंत्र हैं जिससे हम दूरियों का मापन कर सकते हैं, उसकी लेंथ, लंबाई, ठीक है, उसकी चौड़ाई, उसके बारे में स्टडी कर सकते हैं। Okay student, thank you.